Hey guys, कैसे हैं आप लोग? This is me Shubham Upadhyay and it is very important to address the elephant in the room right now, right away, and that is the UPPCSJ preliminary examination. Now, UPPCSJ का पेपर होने में अब हफ्ते भर से भी कम का समय बचा हुआ है और हमारे लिए ये बात ध्यान में रखना बहुत जरूरी है कि UPPCSJ के लिए जितनी भी वैकेंसीज हैं, लगभग 310 जितनी भी वैकेंसीज हैं भाई, अब तो हम लोग इतनी पढ़ाई कर चुके, इतनी पढ़ाई कर चुके कि यहाँ पे पूरा फोकस जो है वो नंबर ऑफ वैकेंसी से शिफ्ट होकर के इस बात पे आ चुका है कि क्या पढ़ना बच गया था। सो, लगभग लगभग 80,000 लोगों ने इन वैकेंसीज पे एप्लीकेशन लगाया है, यानी कि लगभग 80,000 कैंडिडेट हैं जो कि 300 वैकेंसीज के लिए लड़ाई करने वाले हैं। अब भाई अगर इस हिसाब से प्रोपोर्शनेटली एक कैलकुलेशन किया जाए तो कोई व्यक्ति कितने, आई मीन एक सीट के लिए कितने लोग अप्लाई कर रहे हैं, वो कैलकुलेशन तो मैं आप लोगों पे छोड़ देता हूं। लेकिन ये जो पूरा सेशन होने वाला है और आगे आने वाले मेरे जितने भी सेशंस होंगे, ये आपको स्टेप बाय स्टेप प्रिपेयर करेंगे, वर्क बाय वर्क प्रिपेयर करेंगे for your upcoming UPPCSJ preliminary examination. देखिए, यूपी के बारे में और बिहार के बारे में एक चीज कांस्टेंट है, that is their level of general knowledge, यानी कि उनका जो जनरल नॉलेज का, सामान्य ज्ञान का पेपर होता है वो काफी इजी नेचर का होता है। इजी तो ना कहें, डिफिकल्ट होता है, बट जीके सेंट्रिक पेपर्स होते हैं। बट इस बार UPPCSJ में लॉ को थोड़ा ज्यादा वेटेज दिया गया, क्योंकि जो जनरल नॉलेज का पेपर है पेपर 1, उसमें 9 आपके लॉ के सब्जेक्ट्स भी ऐड किए गए। सो मोर और लेस जीके का जो वेटेज था ओवरऑल स्टैटिक जीके और करंट अफेयर्स का, वो डेफिनेटली कम होगा। लेकिन कई स्टूडेंट्स यहां पे एक चीज को एड्रेस नहीं कर रहे हैं या फिर एक चीज को थोड़ा सा साइडलाइन रख के उन्होंने अपनी प्रिपरेशन की है या अभी भी वैसा ही मोर्चा संभाल रखे हैं। तो मैं उन सभी स्टूडेंट्स को, इनफैक्ट आप सभी UPPCSJ एस्पिरेंट्स को ये बताने आया हूं कि आप लोगों को पेपर 2 पे भी ध्यान देने की जरूरत है। ऑब्वियसली आपने अपने कोर सब्जेक्ट्स पढ़े हुए हैं, आपने जूरिस्प्रूडेंस पढ़ा है, करंट इंटरनेशनल अफेयर्स पढ़ा है, इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस पढ़ा है। So definitely this is going to be a very useful session जो कि आपको स्टेप बाय स्टेप प्रिपेयर करने वाला है फॉर पेपर नंबर 2। ना मैं आप लोगों को एक चीज बता दूं कि आगे, आगे मेरे आने वाले जितने भी सेशंस होंगे ये एक-एक करके आपके पूरे PCSJ के जितने भी आ, आप एक कह सकते हैं कि एक्सपीरियंस से गुजर रहे हैं उन सबको एड्रेस करेंगे। सो, बिना टाइम को वेस्ट किए सीधे मैं आपको बताता हूं top 5 things that you need to keep in mind for the UPPCSJ examinations. ठीक, 5 चीजें जिनका आपको ध्यान रखने की जरूरत है in context to paper 2 Law in the upcoming UPPCSJ examination. देखिए यहाँ पे तो हमने सामान्य अध्ययन की फोटो लगाई हुई है लॉ की, लेकिन हम बात करने वाले हैं, एक फोटो बस यहाँ पे एड्रेस करी है। देखिए आपके लिए ध्यान रखने वाली क्या बातें हैं उनको हम लोग सबसे पहले समझते हैं। जब आप लॉ का पेपर दे रहे हैं, जब आप लॉ के पेपर को एड्रेस करेंगे, पेपर टू को एड्रेस करेंगे, तो आपको सबसे पहले ये ध्यान में रखना है कि लॉ का पेपर जो है उसमें हर क्वेश्चन दो नंबर का है, यानी कि डेढ़ सौ question into two equals to three hundred marks, तीन सौ नंबर का ये पेपर होने वाला है। एंड उसी के अकॉर्डिंगली अगर वन थर्ड की नेगेटिव मार्किंग चलाते हैं तो कॉस्ट करेगा हर नेगेटिव आंसर पॉइंट सिक्स सिक्स नंबर, यानी कि जैसे जीके में एक गलत होने पे आपके पॉइंट थ्री थ्री कटते, यहां पे एक गलत होने पे आपके पॉइंट सिक्स सिक्स कटेंगे, यानी कि point six six negative marks on every wrong attempt. ये चीज आपको अपने दिमाग में रखनी है। बाय डिफॉल्ट इससे आपके लिए लॉ दो धारी तलवार बन जाता है। अगर आपका लॉ ही वीक है तो जीके आपको नहीं बचा सकता, ये बात आपको ध्यान में रखनी है। दूसरी चीज, it is a scoring subject. Obviously अगर आप UPPCSJ में लॉ के पेपर को देखो, पेपर टू को देखो, तो जो साढ़े चार सौ नंबर में से कट ऑफ क्रिएट होगा, उस कट ऑफ में मैक्सिमम पोर्शन जो स्टूडेंट्स के लिए स्कोरिंग होगा, that is going to be the paper of law, क्योंकि आपका लॉ का ही वो पेपर होगा जो आपको मैक्सिमम स्कोर ला करके देगा, ना कि जीके का। क्योंकि अगर आप UPPCSJ में अपीयर कर रहे हैं तो डेफिनेटली आप एक लॉ स्टूडेंट हैं, आपने अपने कोर लॉ के सब्जेक्ट्स पढ़े हैं, कई बुक्स, चाहे सिंगल्स हो, चाहे ओपी त्रिपाठी हो, चाहे कोई भी और दूसरा सोर्स हो, आपने क्वेश्चन सॉल्व किए हैं, मॉक टेस्ट सीरीज सॉल्व कर रखी हैं, तो that is a different thing all together. But when it comes to law, it is going to be your तुरुप का इक्का। आपके लिए अगर कोई इक्के का काम कर सकता है, आपके लिए अगर कोई मेन सेविंग एलिमेंट हो सकता है तो वो लॉ होगा, और वो स्कोरिंग सब्जेक्ट है। तो ध्यान रखिए कि मैक्सिमम जो आप लेकर के आओगे वो कहां से लाओगे, लॉ से लाओगे। तीसरी चीज, the more you score here the less burden you will be having, the less burden you will be dependent on GK. आप पे थोड़ा लेस बर्डन होगा and you will be less dependent on GK. सीधा सीधा सा पॉइंट है, आप जीके पे अगर मान लीजिए आपकी जीके पे पकड़ अच्छी भी है, चाहे स्टैटिक जी पे, जीके पे, चाहे करंट अफेयर्स पे, फिर भी आप ये मान के चले कि जीके का हर क्वेश्चन सिर्फ एक नंबर का होगा, यानी कि आप जीके कितना भी अच्छा करोगे इंक्लूडिंग द नाइन लॉ सब्जेक्ट्स, तो भी उसका हर क्वेश्चन एक ही नंबर आपको देगा। लेकिन यहां पे हर क्वेश्चन दो नंबर का होने की वजह से अगर आप ज्यादा स्कोर यहां करते हो तो जाहिर सी बात है कि जीके पे आपकी जो डिपेंडेंसी है वो कम हो जाएगी, यानी गैम्बल पे आपकी डिपेंडेंसी कम होगी और आपके खुद के हाथ में, आपकी खुद की मेहनत के बेसिस पे आप मेरिट में जगह बना सकते हो। Fourth, it will be conducted after GK paper, so you have to be necessarily remaining calm. देखो, अगर आप जीके के पेपर को देखो तो जीके के पेपर का, क्योंकि मैंने खुद भी अपीयर किया हुआ है इस एग्जामिनेशन में, तो मैं ये आपको पर्सनल एक्सपीरियंस से बता देता हूं कि जिन स्टूडेंट्स का जीके का पेपर बिगड़ता है उन स्टूडेंट्स के लॉ के पेपर के भी बिगड़ने की चांसेस बन जाती हैं, फॉर द सिंपल रीजन कि वो जो एक पैनिक आप पिछले पेपर का लेकर के अगले पेपर में जाते हो, हालांकि देयर इज अ गैप, एक से दो घंटे का आपको गैप मिलेगा, लेकिन वो जो गैप है उस टाइम पीरियड में भी आपका दिमाग कंटिन्यूअसली ये सोचता रहेगा कि भाई मैंने जीके में क्या गोबर किया है। ये बहुत ही ऑनेस्टली मैं आप लोगों को इसलिए बता रहा हूं क्योंकि बहुत से ऐसे स्टूडेंट्स आप लोगों को सेंटर पे मिलेंगे, दिखेंगे, जिनका जीके का पेपर अच्छा गया होगा, तो they would be excited about the paper of law as well. अगर किसी व्यक्ति का जीके का पेपर मान लीजिए उतना अच्छा नहीं जाता है तो भी उस व्यक्ति को मैं यही सजेस्ट करूंगा कि भाई अगर जीके का पेपर अच्छा नहीं गया है तो उस पे लोड लेने की जरूरत नहीं है, क्योंकि जीके के पेपर में मान लो डेढ़ सौ में से अगर आप खुदा ना खास्ता अगर आप पचास स्कोर कर रहे हो या साठ स्कोर कर रहे हो या सत्तर ही आपका स्कोर आ रहा है, यह बुरा स्कोर नहीं है। बुरा तो तब होगा जब आप दस नंबर लेके आओ, बीस नंबर लेके आओ, तीस नंबर लेके आओ, लेकिन अगर पचास या उससे ज्यादा आप स्कोर कर रहे हो जीके में और आपको देख के समझ में आ रहा है कि हाँ यार मेरा स्कोर जो है वो साठ, पचपन, पचास, सत्तर, पिछहत्तर इसी के आसपास अगर मेरा स्कोर आ रहा है तो you can be very hopeful about paper number two. और इसीलिए आपको ध्यान रखना है कि जीके पेपर आपका कितना भी अच्छा जाए, कितना भी एवरेज जाए, कितना भी खराब जाए, आपको जीके पेपर के बेसिस पे अपना लॉ का पेपर बिगाड़ना नहीं है। So while you give your GK paper, make sure करना कि आपका लॉ का पेपर आपके पास है। आपका जीके का पेपर कितना भी टफ हो, आपको पैनिक करने की जरूरत नहीं है, कितना भी इजी हो, आपको ओवर एक्साइटेड होने की जरूरत नहीं है, क्योंकि लॉ का पेपर बाद में आएगा और लॉ का पेपर आपके लिए स्कोरिंग होगा। तो भले वो डिफिकल्ट है जीके का पेपर, ये दोनों तरीके से आपके लिए बेनिफिट के लिए यूज करें, आप कर सकते हो। अगर आपको मालूम है कि आगे लॉ का पेपर है, अभी जीके का पेपर आराम से दो, ठंडे दिमाग से दो। लॉ एक बार जीके का पेपर हो गया उसको छोड़ दो, साइड में रखो और आगे देखो कि आगे हमें लॉ में कितना मैक्सिमम स्कोर करना है, ठीक। And careful bubbling is must. भाई लॉ में केयरफुल बबलिंग बहुत ज्यादा जरूरी है। इसका मैं आपको रीजन बता देता हूं। आपके number of attempts by default law में ज्यादा होंगे और जीके में कम होंगे। ये मैं आज लिख के देने को तैयार हूं। अनटिल एंड अनलेस आप ये लेके चल रहे हो कि जय माता दी लेट्स रॉक करेंगे, ए सी, अगर ऐसे करना है तब तो फिर कोई कुछ नहीं कर सकता, लेकिन अदरवाइज अगर आप अपना अपीयरेंस दे रहे हो, जेन्युइन अपीयरेंस दे रहे हो UPPCSJ में, तो मैं ये मान के चल रहा हूँ कि आप केयरफुल बबलिंग करोगे। किसमें? खास करके जीके के पेपर के बाद लॉ के पेपर में। आपको देखो केयरफुल बबलिंग दोनों जगह करनी है, आपको ओएमआर जीके में भी ढंग से भरनी है और आपको ओएमआर लॉ में भी ढंग से भरनी है। अभी बबलिंग कैसे करनी है, क्या करनी है, ये भी मैं आपको आने वाले सेशंस में बताने वाला हूँ, तो judiciary world के चैनल पे बने रहना। लगातार सेशंस आप लोगों के लिए लाइंड अप मैंने करके रखे हैं। आपको बबलिंग कैसे करनी है, किस प्रकार से आपको ये इंश्योर करना है कि आपसे आंसर्स गलत ना मार्क हो जाएँ, गलत गोले ना फिल कर दो, वो भी मैं आने वाले सेशंस में बताऊँगा, बने रहना, ठीक। So careful bubbling is must. Law के पेपर में ज्यादा जरूरी है क्योंकि यहाँ आपके अटेम्प्ट ज्यादा है, ठीक। अब ये तो वो बातें हो गई जो आपको ध्यान में रखनी है। अब आ जाते हैं five things that you need to keep in mind. अब कीपिंग इन माइंड का मतलब ये होता है कि ये सबसे ज्यादा जरूरी है while you will be writing the paper number 2। देखो सबसे पहला यहाँ पे आपको मैक्सिमम अटेम्प्ट करने हैं, करने हैं, पूछ नहीं रहा। मैक्सिमम अटेम्प्ट आप जितना कर सकते हो, 150 में से 130 अटेम्प्ट तक जा सकते हो, 35 तक जा सकते हो, 40 तक जा सकते हो, that's completely up to you, completely up to you. लेकिन आपको मैक्सिमम अटेम्प्ट रखने हैं पेपर नंबर 2 में। This is the first thing that you need to be keep in, keeping in mind. आपको ये करना ही है, करना है। दूसरी चीज, टारगेटेड स्कोर लेके चलो 220 प्लस। अब आप बोलोगे कि सर 220 प्लस का मतलब है लगभग 110 सवाल हमारे सही होने चाहिए, और मतलब 120 सवाल सही हो और उसके बाद कुछ अगर सही गलत हो तो भी सब जोड़ जाड़ के हमारा स्कोर जो है number of questions correct should be 110। This is very difficult, it is not. अगर तुम इतना टारगेट भी लेके नहीं चलोगे, यानी कि इतना टारगेट जब लेके चलोगे, 220 प्लस का टारगेट लेके चलोगे अकेले लॉ में, अब आप समझना कि जो पिछली UPPCSJ का पेपर हुआ था उसमें कट ऑफ गया था 208। शुभम सर बोल रहे हैं कि 220 खाली लॉ में लेके चलो, तो ये तो बंदा पागल हो गया है या फिर हमें पागल बना रहा है। मैं दोनों ही चीजें बोल रहा हूँ कि गलत है, क्योंकि जब आप 220 प्लस यहाँ टारगेट रखोगे, अकॉर्डिंगली आप अपने, अपने अटेम्प्ट्स करोगे, अकॉर्डिंगली आपके सही और गलत अटेम्प्ट्स होंगे। आपको यह इंश्योर करना है कि जब आप 220 प्लस टारगेट करके चल रहे हो तब जाके आप कहीं 200 के आसपास लैंड करोगे, ठीक। तो अपना टारगेट हमेशा हाई ही रखो, इसीलिए 220 प्लस का हमें टारगेट रखना है लॉ में। मिनिमम हम लोग कोशिश, कोशिश करेंगे कि 70, 80, 90, 100, लगभग 100 का टारगेट रख के चलेंगे जीके में। तो छोड़ना कहीं से कुछ भी नहीं है, ध्यान रखिए इस बात को। सो 220 प्लस हमको रखने हैं लॉ में, that is our targeted score. Third thing is complete the major subjects first, applied the seven is to three ratio.
आपका UPPCSJ पेपर 2 का जो पेपर है, पूरा जो पेपर होगा पेपर 2, उसमें 10 सब्जेक्ट है। 10 में से 7 मेजर सब्जेक्ट्स हैं including contracts and TPA, and there are 3 minor subjects, that is jurisprudence. Minor क्या है, सबकी लगभग एक ही वैल्यू है, international organisation and current international affair. आपको यह ध्यान रखना है कि आपको इसे सेवन इज टू थ्री के रेशियो में सॉल्व करना है। मतलब आप पहले सारे मेजर क्वेश्चंस को अटेम्प्ट कर लो, मेजर, अ, जो लॉज हैं उनके क्वेश्चंस को अटेम्प्ट कर लो, और उसके बाद जाकर के आप जूरिस्प्रूडेंस, इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस या फिर इंटरनेशनल करंट अफेयर्स को अटेम्प्ट करो, अगर आपसे पूरे फ्लो में इन तीनों सब्जेक्ट्स के क्वेश्चंस नहीं बनते हैं। अगर एक ही फ्लो में बन रहे हैं, नॉट अ प्रॉब्लम, फिर आप पूरा पेपर एक बार में सॉल्व करो। लेकिन अगर आपको लग रहा है कि मैं जूरिस्प्रूडेंस देख के बहक सकता हूं, कंफ्यूज हो सकता हूं, इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन थोड़ा करंट अफेयर के अराउंड चला जाएगा, current international affair current affair ही है, कंफ्यूज हो सकता हूं, it can breach my flow of law, तो आप रुक सकते हो। यानी कि पहले पूरे लॉज के मेजर सब्जेक्ट्स निपटा लो, फिर jurisprudence, international organisation and current affairs पे आ जाओ, कोई दिक्कत नहीं है। बबलिंग कैसे हो सकती है इसके लिए वो मैं आपको आगे सेशंस में बताऊंगा। फिर अटेम्प्ट द 50-50 क्वेश्चंस, यहां पे 50-50 क्वेश्चंस को मत छोड़ना। जनरली लॉ में मैं स्टूडेंट्स को बोलता हूं कि अगर दो ऑप्शंस के बीच में कंफ्यूज्ड हो तो अवॉइड कर सकते हो तो छोड़ दो, अगर कोई फर्स्ट इंस्टिंक्ट में हिट नहीं कर रहा है आंसर तो छोड़ दो। लेकिन अगर आप लॉ का पेपर कर रहे हो, जीके में तो छोड़ना है, लॉ में अगर आप दो में 50-50 में कंफ्यूज हो तो फिर वहां पे अटेम्प्ट जरूर करना, जरूर करना, सोच लेना, टेक योर टाइम एंड उसके बाद अटेम्प्ट करना, लेकिन एक कैलकुलेटेड रिस्क आप लॉ में जरूर लेना क्योंकि ये आपको मेरिट में ला सकता है, ध्यान रखिएगा। फिर आता है आपका last point, that is length of the question is in your favour in law, the lengthier the easier. Law के क्वेश्चंस लेंदी हो सकते हैं, match the following based questions हो सकते हैं, असर्शन रीजन बेस्ड क्वेश्चंस हो सकते हैं, बेसिकली ऐसे क्वेश्चंस हो सकते हैं जिनको करने में आपको समय लगेगा, डिफिकल्ट नहीं होंगे, इजी क्वेश्चंस होंगे, लेकिन टाइम ज्यादा कंज्यूम करेंगे। आपको बस इतना ध्यान में रखना है कि जितना लेंदी क्वेश्चन है, जितना आपका टाइम ले रहा है, उसको लेने दो। रीजनेबल अमाउंट ऑफ टाइम आप दोगे, आपका पेपर गारंटी से अच्छा ही जाएगा। पेपर 2 के बारे में ये सारी इंफॉर्मेशन आपको अपने दिमाग में रखनी है। जो जो चीजें, जो जो रूल्स मैंने आपको बताया उसको आपको फॉलो करना है। क्योंकि लॉ का पेपर आपके लिए सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, तो आपको ये भी नहीं भूलना है कि लॉ के पेपर से ही मेरी मेरिट आपको, मतलब deciding criteria can be GK, but merit में मुझे खड़ा करने का अगर जो पहला स्टेप है वो पेपर 2 होगा, ना कि पेपर 1। तो ये बातें आप लोगों को ध्यान में रखनी है। ऑल द वेरी बेस्ट। मैं इस सेशन को अब रैप अप करता हूं। ये सेशन आप जब भी देखें ये आपको हेल्पफुल ही मिलेगा। एंड ऑल्सो आगे आप लोगों को बबलिंग सेशन भी मिलने वाला है, स्ट्रेस मैनेजमेंट भी मिलने वाला है, सब कुछ मैं आप लोगों के लिए लेकर के आऊंगा।
All the very best. You have done a great job. You are a fighter, you are a warrior. Remember, जब तक यूपी ना तोड़ेंगे कोई कसर ना छोड़ेंगे। All the very best and see you guys in the next session. Tata, bye bye, take care, Bella ciao and Jai Hind. Bye bye.